गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number 82 subject maths class 10th, हमारी डेट 5 फरवरी के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की worksheet में। हमें करनी है रिवीजन अपने pair of linear equations in two variables. आज की जो worksheet है वो बेटा बहुत बहुत ज़्यादा लेंथी है, हर एक क्वेश्चन आपका वन या वन एंड हाफ पेज का है, तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा इस worksheet को करने में। कम से कम अगर बहुत अच्छे से हम इसको करेंगे तो डेढ़ घंटा दो घंटा भी लग सकता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसकी सिर्फ क्विक रिविजन करेंगे, मतलब फटाफट से मैं आपको सॉल्यूशंस करा देती हूँ कि किस तरीके से सॉल्व करना है, मेथड क्या है। एक दो क्वेश्चन में एक्सप्लेन करके बाकी हैं आपको क्या करना है, खुद ट्राई करने हैं। ऐसा नहीं है कि मैं नहीं कराऊंगी, सारे क्वेश्चंस कराऊंगी मैं, लेकिन इतने अच्छे से हम मतलब ये इनको क्या करेंगे, हम बोर्ड पर इसको कोशिश करेंगे करने की इस लेक्चर को, ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चंस इतने कम टाइम में आपको अपना होमवर्क भी भेजना होगा, तो हम फटाफट से करेंगे इसको, करेंगे सारे लेकिन जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है। देखो आपको क्या करना है, for what value of k, के की किस वैल्यू के लिए जो ग्राफ है इस लीनियर इक्वेशंस का वो कोइंसिडेंट लाइंस होंगी। कोइंसिडेंट मतलब एक के ऊपर एक लाइन जो होती है, ठीक है, मतलब इसी के ऊपर दूसरी लाइन, ठीक है। तो उसके लिए आपको वैल्यू निकालनी है के की। तो आपको पता है जब भी कोइंसिडेंट्स लाइन आपको दी जाएंगी तो क्या कंडीशन होती है, तो कंडीशन होती है कि आपका जो रेशियो है ए व ए का, बी का और सी का जो रेशियो है दोनों में वो क्या होता है, इक्वल होता है। जिन बच्चों को ये रेशियो ये सब कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो कल की worksheet देखो, क्योंकि वहाँ पे हम बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं, ठीक है, वहाँ से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आपको। ए क्या है, इसका क्या है कोफिशिएंट, बी क्या है वाई का कोफिशिएंट, और सी क्या है जो आपका कांस्टेंट होता है, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे ये क्या है ए, ए टू, ये क्या है आपका बी टू और ये क्या है आपका सी टू। इनका रेशियो निकालना है, तो इनका रेशियो कैसे करोगे, A one by A two, two by K, B one by B two, five by fifteen, C one by C two, K by eighteen. ये कहाँ से आया, क्योंकि ये हमने कल पढ़ा था कि कोइंसिडेंट के लिए क्या होता है रेशियो और पैरेलल के लिए क्या होता है, इंटरसेक्टिंग के लिए क्या होता है। तो वो चीज़ें आपको, वो टेबल आपको पूरी लर्न करनी थी, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, ये वैल्यूज़ हमने पुट कर दी, जो कट रहा है उसको काट दो, कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल कर दो। तो मैंने फर्स्ट ये ले लिया two by K is equals to five by fifteen, ठीक है। तो यहाँ से फाइव बाई फिफ्टीन कट जाता है वन बाई थ्री पे, थ्री उधर चला गया टू के पास, टू कितना आंसर आया टू थ्री सिक्स, मतलब जो आर है वो आपका क्या आया, सॉरी जो के है वो आपका क्या आया, सिक्स आया, ठीक है। इस इसको भी चूज़ कर सकते हो, यहाँ से भी आप के की वैल्यू निकाल सकते हो, वो भी क्या आएगी, सिक्स ही आएगी, ठीक है। हो गया first question. Now second question, आपको सेकंड क्वेश्चन में इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करना है और वैल्यू निकालनी है एम की, और जहाँ पे for which y is equals to m x plus three, यहाँ पे आपको y दिया हुआ है एम एक्स प्लस थ्री के इक्वल है, आपको एम की वैल्यू निकालनी है इन दोनों इक्वेशंस के लिए सॉल्व करके, ठीक है। तो देखो क्या करोगे, इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कैसे करोगे, एलिमिनेशन मेथड से। एक इक्वेशन ये थी, एक इक्वेशन ये थी, दो प्लस हो रहा है, जो प्लस उसको प्लस कर दो, जो माइनस हो रहा है कट रहा है उसको काट दो। तो यहाँ पे टू एक्स और टू एक्स कट कट जाता, अगर यहाँ पे क्या हो जाता ये माइनस में होता, तो ये माइनस में मैंने किया है तो बाकी के भी मैं क्या कर दूँगी, साइन बदल दूंगी, ठीक है। तो बाकी के भी साइन बदल दिए मैंने, टू से टू कट गया, इधर क्या आया फोर प्लस थ्री सेवन, और eleven minus twenty four thirty five. कैसे आया, ये प्लस हो चुका है ना, minus twenty four, twenty four और इलेवन थर्टी फाइव। तो यहाँ से y की वैल्यू मेरे पास निकल आती है। Y की वैल्यू निकल जाती है तो मैं क्या करूँगी, इस y की वैल्यू को किसी भी इक्वेशन में रख दूँगी। तो मैंने इस इक्वेशन में रखा, जो दो इक्वेशन दी गई थी ना हमें, एक ये और एक ये, इन दोनों में से किसी में भी इसको रख दो। तो मैंने इसको रख दिया और यहाँ से क्या हो गया, y की वैल्यू को फाइव पुट करने के बाद मैंने अपनी x की वैल्यू निकाली जो कि मेरी माइनस टू आई, ठीक है। ये चीज़ें मैं एक एक चीज़ एक एक स्टेप जैसे मैं करती थी कि ये कैसे आई, ये उधर जाके माइनस हो गया, इधर जाके, वो चीज़ें बस नहीं बता रही हूँ मैं, क्योंकि अगर आपको ये जल्दी से हमें करनी है बीस या पच्चीस मिनट में तो फटाफट से एक बार हमें आंसर्स की आपको खुद ट्राई करने, बहुत ईजी है, आपको बहुत अच्छे से आते हैं। जिनको नहीं आते तो वो ये worksheet जो हमने की थी वहाँ से बेटा आप कर सकते हो, ठीक है। तो देखो, चलो आगे देखो, अब आपको दिया हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन, उसके बाद सॉरी यहाँ पे हमें क्या करना है, वाई एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई। एक्स की वैल्यू आने के बाद एक्स माइनस टू है तो हम y is equals to five हमारे पास है और x is equals to minus two हमारे पास है। तो इस इक्वेशन में y is equals to m x plus three है, यहाँ पर हम वैल्यू रख देंगे किसकी, जो हमारे पास फाइव है इन सब की, ठीक है, फाइव है और माइनस टू है, इनकी वैल्यूज हम रख देंगे तो हमारे पास m की वैल्यू निकल जाएगी माइनस वन, ठीक है। तो ये हो गया आपका question number two. Now question number three, question three है in triangle A B C, A B C triangle में जो एंगल सी है वो थ्री बी के इक्वल है, थ्री टाइम्स है बी के और टू टाइम्स है ए और बी को मिलाकर, तो आपको तीनों एंगल्स निकालने हैं, ठीक है। तो देखो इसका आंसर कैसे होगा, तो देखो ये तो इसने दे रखा है पहले से, ये तो क्वेश्चन में गिवन है आपको। तो यहाँ से क्या करो, इन दोनों इक्वेशंस को ले लो, root three three angle B है और ट्वाइस ऑफ एंगल ए और ट्वाइस ऑफ एंगल बी है। तो यहाँ से इधर भी बी है और इधर भी बी है, जो बी वाले हैं उनको कर दिया एक तरफ, ठीक है। ये इधर प्लस था, इधर आके माइनस हो गया, तो two B minus three B minus two B कितना होता है, एक सिंगल बी बच जाता है। और इधर क्या था, टू रूट ए था, टू रूट ए था, सॉरी टू एंगल ए था। तो यहाँ से जो एंगल बी है वो क्या हो जाएगा, एंगल ए का, देखो जो एंगल बी है वो क्या है, एंगल बी को मैं क्या लिख सकती हूँ यहाँ पे, और या तो ऐसे लिख लो आप, जो एंगल ए है वो कितना है, बी का आधा है, ठीक है। एंगल जो बी है मतलब इस इक्वेशन को एंगल जो बी है वो ट्वाइस है ए का, तो मुझे अगर एंगल ए निकालना है तो वो क्या है, बी का आधा है, है ना, बी का आधा। तो यही चीज़ मैंने यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। तो और, और क्या होगा, जो आपका एंगल बी है इसको कट कर दो बेटा, यहाँ से जो एंगल बी है इसको कट कर दो आप, ठीक है। जो एंगल ए है वो किसके इक्वल है, एंगल बी बाई टू के इक्वल है, ठीक है। ये आपको कट करना है। तो in triangle A B C, A B C में तीनों के एंगल्स का सम क्या होता है, वन एट्टी डिग्री होता है। तो और यहाँ पर हमने ए निकाला था कितना है, बी बाई टू है, बी बी है और आपका जो सी है क्वेश्चन में रखा था थ्री टाइम्स ऑफ बी है। इन सबको आप ऐड कर दो। यहाँ से आप क्या करोगे, एलसीएम लो, लोगे। एलसीएम लेने के बाद यहाँ पे जो आपका टोटल आएगा, ये एंगल है बेटा, ये सी नहीं है, ये क्या है, ये आपका एंगल है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे बी के लिए, एक ही चीज़ है ना बी, तो जब आप इसको बी के लिए सॉल्व करोगे तो बी आपका आएगा ट्वेंटी डिग्री, और बी अगर ट्वेंटी डिग्री आता है तो सी आपका क्या था, एंगल जो बी है उसका थ्री टाइम्स था, मतलब ट्वेंटी का थ्री टाइम्स सिक्सटी डिग्री और एंगल ए क्या था, बी का आधा था, मतलब बीस डिग्री, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। अब चलते हमारे क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। क्वेश्चन फोर्थ आपसे पूछा गया है कि किस वैल्यू के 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 लिए जो सिस्टम्स है इन दोनों इक्वेशंस का कोई सोल्यूशन नहीं होगा। तो सबसे आप पहले आपको ये पता होना चाहिए कि नो सोल्यूशन के लिए कौन सी कंडीशन होती है। तो नो सोल्यूशन के लिए कंडीशन क्या होती है, देखो नो कंडीशन कंडीशन होती है जब ए वन और ए का और बी का जो रेशियो वो इक्वल होता है, लेकिन सी का रेशियो इक्वल नहीं होता, ठीक है। तो कोई बात नहीं, हम जो ये रेशियो जो गिवन है इसी से निकाल लेंगे। इसी से कैसे निकाला, हमें दो इक्वेशन दे रखी थी, उसका ए बी सी हमने लिख लिया। ये ए बी सी भी अगर किसी बच्चे को नहीं आता कैसे लिखना है तो पिछली वाली worksheet पहले देखोगे तब करोगे तो चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। तो यहाँ से ये ले लिया मैंने, ये वाला क्यों नहीं लिया, वन बाई टू क्यों नहीं लिया, इस, इससे क्यों नहीं सॉल्व किया, क्योंकि ये क्या है नॉट इक्वल टू है, इनके इक्वल नहीं है, इसको नहीं ले सकते। जो इक्वल है उसको हम लेंगे। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, के मल्टीप्लाई के के स्क्वायर होता है, twelve multiply three thirty six. तो यहाँ पे जो आपका के की वैल्यू है वो क्या है, इज इक्वल टू सिक्स, ठीक है। ये प्लस माइनस है, k is not equal to six नहीं लिखा हुआ, के इज इक्वल टू ये प्लस माइनस है बेटा, ठीक है, प्लस माइनस सिक्स हो गया फोर्थ क्वेश्चन। नाउ देखो और क्या पूछा है इसने फोर्थ क्वेश्चन के बाद, देखो फिफ्थ क्वेश्चन में पूछा है जो लीनियर पेयर है इक्वेशंस की, ये इक्वेशंस आपको दी हुई हैं, इसके बहुत सारे इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस हैं, तो आपको वैल्यू निकालनी है के की। तो देखो सबसे पहले इक्वेशंस लिखो, एक ये इक्वेशन है, एक ये इक्वेशन है, इसमें से ए वन और बी, ए बी और सी छाट लोगे। उसके बाद इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस के लिए क्या है आपका सॉल्यूशंस, तो आपके लिए कंडीशन है आपकी जो रेशियोज हैं वो सारे इक्वल होंगे। तो रेशियोज इक्वल होंगे मतलब three k plus one by two हो जाएगा, ये क्या हो गया थ्री माइनस थ्री और ये क्या हो जाएगा माइनस फाइव इंटू फाइव, ठीक है। इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस के तो ये हुआ ना, तो यहाँ हमारा जो थ्री है थ्री से कट हो गया, माइनस वन आंसर आया। उसके बाद आप क्रॉस मल्टीप्लाई करो इसको, के के लिए आप सॉल्व करोगे तो आपकी जो वैल्यू है के की वो क्या आएगी माइनस वन, ठीक है। सिर्फ के की वैल्यू निकालनी थी, यही आपका क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया, क्वेश्चन नंबर फाइव। अब देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स, आपको क्या करना है, सिर्फ सोल्व करना है एक्स और वाई के लिए। यहाँ से आपको एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आ जाते हैं, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। देखो कैसे निकालोगे, दो ही क्वेश्चन आपको दी हुई है, two x minus one minus three के बराबर है और three x minus five minus one के बराबर है। तो मल्टीप्लाई करना है आपको फर्स्ट को फाइव के साथ, ठीक है। अब उसको फाइव के साथ क्यों मल्टीप्लाई किया, क्योंकि यहाँ पे जो चीज़ें हैं ये क्या है, थ्री है और यहाँ पे क्या है फाइव है। तो इधर हम क्या करेंगे, थ्री वालों से मल्टीप्लाई कर देंगे, ऊपर फाइव वालों से मल्टीप्लाई करेंगे तो चीज़ें बैलेंस चलेंगी, ठीक है। तो यहाँ से ये क्या करेंगे हम, इक्वेशन, इक्वेशन जो वन है इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे ताकि हमारा कैंसिल हो जाए। फाइव वाई है, इधर भी क्या है वाई है खाली, अगर इधर फाइव वाई हो जाए तो ये कैंसिल हो सकता है, इसीलिए मैंने फाइव से मल्टीप्लाई किया और मेरा ये आंसर आया। अब मैं एलिमिनेशन मेथड लगा दूंगी दोनों में, इन दोनों में एलिमिनेशन मेथड अगर हम लगा देंगे तो x की वैल्यू मेरी आ जाती है और x की वैल्यू आने के बाद जो मेरी y की वैल्यू x की वैल्यू हम पुट करेंगे किसी भी क्वेश्चन में, इसमें या इसमें, तो y की वैल्यू मेरे पास आ जाती है, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब सेवन पे देखो, सेवन्थ में आपको जो पेयर है लीनियर इक्वेशंस का, इन दोनों को क्या करना है, सॉल्व करना है। देखो कैसे करोगे क्वेश्चन नंबर सेवन्थ को।
डायरेक्ट दो इक्वेशंस दी हुई हैं, उनको एक बार प्लस करो एक बार माइनस करो। अगर मैं उनको प्लस करती हूँ, एक इक्वेशन ये है एक इक्वेशन ये है, डायरेक्टली इनको प्लस कर दो तो यहाँ पे आता है माइनस टू ट्वेंटी सिक्स, इधर minus two twenty six, minus six seventy eight आता है। टू ट्वेंटी सिक्स को बाहर कॉमन ले लिया, अंदर बचा माइनस एक्स और माइनस वाई जो किसकी इक्वल है, माइनस सिक्स सेवेंटी एट की इक्वल है। तो यहाँ से ये टू ट्वेंटी सिक्स से नीचे आ जाता है, इसको कटने के बाद माइनस थ्री आएगा। इधर जो माइनस था उसको कॉमन ले लिया और इस माइनस से ये माइनस हमने काट दिया, तो एक्स प्लस वाई की जो वैल्यू है वो थ्री की इक्वल आई है। अब इनको इक्वेशंस को दोनों को माइनस करना है। माइनस करने के बाद आपके पास ये बचेगा कि जो एक्स माइनस वन है वो आपका वन के इक्वल होगा। अब आपके पास दो इक्वेशंस हो गई, एक ये वाली और एक ये वाली, तो इन दोनों को हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब इन दोनों को आप सॉल्व कर दो तो यहाँ से आप इन दोनों को सॉल्व करोगे, इसको और इसको, तो आपकी जो एक्स की वैल्यू है वो टू आएगी। एक्स की वैल्यू टू आ गई तो एक्स की वैल्यू के बाद आप एक्स की जगह टू रखो और आपकी वाई की वैल्यू भी आ जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन तक। नाउ क्वेश्चन नंबर एट्थ, आपको क्या करना है, सॉल्व करना है फॉलोइंग पेयर्स ऑफ ये, इन दोनों को आपको सॉल्व करना है। देखो कैसे करोगे क्वेश्चन नंबर एट। ऐसे जो क्वेश्चन है बेटा उसमें आपको क्या करना है, जो वन अपॉन में है, फ्रैक्शन में है, तो क्या करो उसको यू वी कुछ और मान लो। वन बाई वाई है ना इधर सिक्स के वन बाई वाई है, इसको यू मान लो। तो यहाँ से क्या होगा, जब भी आप सिक्स अपॉन वाई आपको लिखना पड़ता है तो आप सिक्स यू लिख लो, ठीक है। ये आपका फर्स्ट क्लू है। इसी तरीके से सेकंड आपकी जो इक्वेशन है उसमें अब एलिमिनेशन मेथड से इसमें और इसमें मेरा जो यू की वैल्यू है, जो मेरी यू की वैल्यू है वो कितनी आई है, यू की वैल्यू नहीं आई। देखो यहाँ पे क्या होगा, यू की वैल्यू वन बाई टू आ गई, तो यहाँ पे ये यू की वैल्यू नहीं आई, किसकी वैल्यू आई है, मैंने वन बाई वाई माना था ना, यू को वन बाई वाई माना था, तो यहाँ पे हम उसकी वैल्यू वापस पुट करेंगे, ठीक है। वापस पुट करेंगे तो यहाँ पे जो वाई है वो किसके इक्वल आया, टू के इक्वल आया, ठीक है। दिख रहा है ना आपको, मैंने वन बाई वाई, जब भी आपको इससे फ्रैक्शन वाला दिया हो तो इसको वन अपॉन में ही करके कुछ मान लो तो ईजी रहेगा, ठीक है। अब ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर, जो क्वेश्चन नंबर है आपका सेवेंथ, राइट। अब ये जो y की वैल्यू निकाली है वो हम कोई भी क्वेश्चन जो हमने शुरुआत में ली थी उसकी जगह वापस वैल्यू पुट कर देंगे। Y की वैल्यू पुट करने के बाद जो हमारा x है वो कितना आ गया, थ्री के इक्वल आ गया, ठीक है। हो गया क्वेश्चन नंबर फोर। अब देखो sorry question number eight, question number ninth पे चलते हैं। देखो जो क्वेश्चन नंबर नाइन है वो आपका होमवर्क है, मैं दिखा देती हूँ आंसर आपको दिखा देती हूँ, सिर्फ होमवर्क इसलिए दे रही हूँ कि आप उसको खुद ट्राई करो। ऊपर वाला जैसा क्वेश्चन था वैसा ही है ये, एक पार्ट मैं आपको करा रही हूँ, जो दूसरा पार्ट है वो आपका होमवर्क है, सेम ऊपर वाले जैसा ही होगा, ठीक है। आंसर मैं दिखा दूंगी लेकिन आपको पहले खुद सॉल्व करना है। देखो किस तरीके से करोगे, आपको इस तरीके से दिया होगा एक्स प्लस वाई नीचे फ्रैक्शन में एक्स माइनस वाई, ठीक है। एक तो इक्वेशन ये होगी और दूसरी इक्वेशन आपके पास ये है। तो यहाँ से क्या करोगे, पहले वन बाई वाई को वन बाई वाई को यू मानते थे, अब इस पूरे को यू मान लो, one by x plus y को यू मान लो, one minus one upon x y minus वाई को you we मान लो, ठीक है। तो इनको मानने के बाद ये इजी हो जाएगा हमारे पास, ये क्या हो जाएगा, टेन यू हो जाएगा और प्लस में टू वी हो जाएगा इक्वल्स टू फोर। इधर भी फिफ्टीन यू माइनस में फाइव यू इसके इक्वल हो जाएंगे। तो यहाँ एलिमिनेशन मेथड से हम क्या करेंगे, देखो ये टेन है, इधर फिफ्टीन है, ठीक है। तो मैं क्या करूँ, ऊपर फिफ्टीन से कर दूँ, नीचे टेन से कर दूँ, तो इक्वल आएगा ना मेरा, इक्वल आ जाएगा तो मेरा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। बाकी चीज़ें तो आपको मल्टीप्लाई करनी ही है, तो ये कट जाएगा सिर्फ। तो यहाँ से जो मेरी वी की वैल्यू है वो वन आ जाएगी, वी की वैल्यू वन आ गई तो जो आपकी फर्स्ट इक्वेशन थी उसके अंदर आपको वैल्यू पुट करनी है। वैल्यू पुट करने के बाद आपको यू भी मिल जाएगा, और यू आपने किसके बराबर माना था, एक्स प्लस वाई के बराबर माना था, तो आपको यू उसके बराबर ही रखना पड़ेगा अब, ठीक है। और आपका एक्स प्लस वाई आपको फाइव मिल जाएगा। इसी तरीके से x minus y is equals to one होगा, तो ये दो इक्वेशन है हमारी, जो ये वाली और ये वाली, इनको हम एलिमिनेशन मेथड से फिर से सॉल्व करेंगे तो एक्स थ्री आएगा, और ये हमारा जो एक्स थ्री है इसको फिर से हम पुट करेंगे तो वाई की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। बहुत बड़े लेंथी लेंथी क्वेश्चन से नहीं समझ में आ रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, मैं इनको दोबारा से मैं आपकी जो संडे है इस चीज़ की क्लास लूँगी एलिमिनेशन मेथड के लिए, तो जिन बच्चों को डाउट एलिमिनेशन मेथड में तो संडे वाली क्लास आप ले लेना, ठीक है। अगर मतलब नेटवर्क रहा तो, क्योंकि वाईफाई की प्रॉब्लम चल रही है तो शायद कल तक हमारी रिजॉल्व हो जाएगी, तो संडे को मैं हम आपकी क्लास लेंगे एलिमिनेशन मेथड के लिए, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो देखो आपका फर्स्ट पार्ट था, आंसर देख लिया ना आपने फर्स्ट पार्ट कैसे करना है। अब देखो सेकंड पार्ट है जो आपको करना है। सेकंड पार्ट में क्या करोगे, देखो सेकंड पार्ट है आपका, ये आपका सेकंड पार्ट आपको खुद करना है। वन बाई रूट एक्स को यू मान लो, वन बाई रूट वाई को वी मान लो, और रूट आपको हटाने हैं तो इनका आगे जाके हम स्क्वायर करेंगे। आंसर दिखा देती हूँ लेकिन समझ समझ के करना, जिसको ये क्वेश्चन नहीं समझ में आएगा वो मुझे बताएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर नाइन का सेकंड पार्ट है, हो गया क्वेश्चन नंबर सेकंड। और थोड़ा सा डिफिकल्ट है लेकिन डिफिकल्ट क्वेश्चन करोगे तो कॉन्सेप्ट उतना ज़्यादा क्लियर होगा आपका, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सेकंड पार्ट भी हो गया, फर्स्ट और सेकंड दोनों पार्ट हो गए। अब क्वेश्चन नंबर टेन देखो, आपको ग्राफ बनाना है इन दो इक्वेशंस का और कोऑर्डिनेट्स डिटरमाइन करने हैं, और जो ट्रायंगल वो बनेगा तीनों कोऑर्डिनेट्स को मिलाने के बाद, तो आपको वो जो ट्रायंगल है उसको शेड करना है, ठीक है। तो देखो ये आपका क्वेश्चन नंबर टेन, ये मैंने आपको कल भी बताया था, ये इक्वेशन और ये इक्वेशन है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एजम्पशन आपको चलानी है अपनी। पहली इक्वेशन ले ली तो इसमें हमने क्या कर लिया, एक्स को कुछ भी मान लिया, एक्स को मैंने जैसे मैंने वाई को जीरो मान लिया, ठीक है, तो मेरा एक्स की वैल्यू निकलाई, और फिर मैंने एक्स को जीरो मान लिया, मेरी वन की जो वाई है उसकी वैल्यू निकलाई वन। इसी तरीके से दूसरी इक्वेशन में भी एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, ये कल हमने डिस्कस किया था, और उसके बाद इनको ग्राफ पे बना देना है। ग्राफ पे बनाने के बाद जो ये वाली लाइन है और जो ये वाली लाइन है, ये यहाँ मीट करेंगी टू कोमा थ्री पे। एक तो ये कोऑर्डिनेट बताना है जहाँ पे मीट करेंगी, और ऊपर से जो ये ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है इसको आपको शेड करना है, और जो ट्रायंगल के तीनों वर्टिसेस हैं वो आपके यहाँ पर है, ठीक है। हो गया क्वेश्चन नंबर टेन। इलेवन देखो, क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपको दिया हुआ है कि जो एक मोटर बोट है वो तीस किलोमीटर अपस्ट्रीम ट्रैवल कर सकती है और अट्ठाईस डाउन स्ट्रीम ट्रैवल कर सकती है सात घंटे में। तो वो it can travel इक्कीस kilometre upstream, return in five hours. Find the speed of the boat in the still water and speed of the stream. सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है अपस्ट्रीम डाउन स्ट्रीम। जो लहरें होती हैं जैसे पानी के बहाव की वजह से ऊपर नीचे हो जाती है, उसी को अपस्ट्रीम डाउन स्ट्रीम बोल देते हैं, ठीक है।
और एक और चीज़, जो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड है, ये भी पता होना चाहिए। मान लीजिए जो स्पीड है बोतल की, सॉरी बोट की स्टिल वाटर में, मतलब पानी ठहरा हुआ है, मूव नहीं कर रहा है, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, और स्ट्रीम की जो नदी जो बह रही है उसकी वाई किलोमीटर है, तो अप स्ट्रीम के लिए क्या होगा, x minus y kilometre per hour speed जो होगी, और डाउन स्ट्रीम के लिए आपकी स्पीड होगी एक्स प्लस वाई। तो क्वेश्चन के हिसाब से उसने बोला है कि तीस जो डिस्टेंस है आपका थर्टी और जो स्पीड है आपकी ये है, फिर डिस्टेंस आपका ट्वेंटी एट है और स्पीड आपकी ये है जो कि सेवन के इक्वल है। तो यहाँ से आप क्या करोगे, एक्स वाई की वैल्यू निकालने के लिए फिर से इसको यू और वी की फॉर्म में लिखोगे, और यू और वी, वी की फॉर्म में निकले के बाद तो बहुत ईजी है, एक दूसरे को मल्टीप्लाई करके यहाँ पे आपका इजीली सॉल्व हो जाता है। यू की वैल्यू आ जाएगी, जो यू की वैल्यू आपकी आएगी वो क्या करोगे आप, उससे हम वी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ के बाद देखो जो लास्ट क्वेश्चन है आपका, आपको बोला गया कि आठ वुमेन हैं, औरतें हैं और बारह मैन हैं जो एक काम को कंप्लीट करते हैं दस दिन में, जबकि जो छः वुमेन है और आठ मैन है वो उसी काम को कर देते हैं चौदह दिन में। तो आपको टाइम बताना है कि एक जो अकेली वुमेन है या फिर एक अकेला जो मैन है उसको कितना वर्क लगेगा काम को फिनिश करने के लिए। तो देखो वन जो वुमेन, जो वुमेन अलोन अगर अकेली औरत करे तो एक्स डेज मान लो, और जो अकेला मैन करे तो उसको वाई डेज मान लो कंप्लीट करेगा। तो यहाँ से वुमेन्स वन डे वर्क, ठीक है, एक दिन में कितना करेगी, एक बटे एक्स, और वुमेन्स का जो मैन का वन डे है वो वन अपॉन वाई। तो यहाँ से अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस टेन डेज में कर रहे हैं ये दोनों मिलकर, तो पूरा काम हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से एक तो यही क्वेश्चन बना लो, ठीक है, इतना हो गया। देखो ट्वेल्थ क्वेश्चन का इतना हो गया। अब आगे देखो, उसके बाद इन इक्वेशन को बनाने के बाद जो आपकी एक्स और वन अपॉन एक्स और वन अपॉन वाई है उनको आप फिर से यू और वी मान लो और दोनों इक्वेशंस को आप सॉल्व कर दो एलिमिनेशन मेथड से। एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करने के बाद आपकी एक वैल्यू आती है और उस एक वैल्यू को निकालने के बाद आपको उसको किसी में पुट करना होता है, किसी भी इक्वेशन में जो आपको दी हुई है उस इक्वेशन में पुट करके आपके पास जो दूसरी वैल्यू है वो आ जाती है। जैसे आपके पास यू आ गया, यू को आपने क्या माना था, वन अपॉन एक्स आपने यू को माना था, तो एक्स आपका वन फोर्टी है, ठीक है, वाई आपका क्या है, टू एटी है। तो जो मैन है वो कर, कर सकती है एक वर्क को जो वुमेन है वन फोर्टी डेज में, ठीक है। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो आज थोड़ा सा कम समझ में आएगा बेटा, एक तो आज थोड़ी सी तबीयत भी डाउन है और कुछ ये worksheet बहुत बहुत ज़्यादा लंबी बन जाती है, मतलब एक घंटे की डेढ़ घंटे की बन जाती, जो पॉसिबल नहीं था एक एक क्वेश्चन के साथ इतना। तो मैंने जल्दी जल्दी में सिर्फ आपको सॉल्यूशन से रूबरू कराया है। आप अपना होमवर्क कंप्लीट कर लीजिए, फिर हम इसको अच्छे से डाउट्स इस चैप्टर के कंप्लीट करते हैं, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट्स कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you and have a great day बेटा।